बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको बनाना सिखाने लगी हूँ Pocket chicken. बहुत टेस्टी बनते हैं, बहुत इजी recipe है, बड़ी प्यारी, आपको थोड़े से चिकन में बहुत अच्छे और ज़्यादा सारे स्नैक्स मिल जाएंगे ये। तो चलें आए recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ये देखें पैन में एक टेबलस्पून ऑयल डाल लिया और ये तकरीबन डेढ़ कप क्यूब्स मैंने चिकन के हैं, वो मैं इसमें फ़्राई करूँगी वाइट होने तक। तो ये देखिए ये वाइट हो गया। अब इसमें हाफ़ टी स्पून मैंने नमक डाल दिया है। अब ये मैंने क्रश चिलीज़ डाल दिया हाफ़ टी स्पून, ये गार्लिक पाउडर है हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम वो डाल दिया। ज़ीरा पाउडर डाल दें आप थोड़ा सा इसमें। ये देखें चिली सॉस है जो मैंने एक टीस्पून डाली है और दो टीस्पून इसमें मैंने डाले हैं सोया सॉस के और एक टीस्पून इसमें विनीगर का डाल दिया। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से इसमें मैं मिक्स कर दूँगी। अब इसमें थोड़ा सा मैं इसमें एक चुटकी के बराबर येलो कलर डाल दूँगी ताकि प्यारा सा कलर आ जाए। उसको भी मैं इसमें मिक्स कर दूँगी और हाफ़ कप इसमें मैं डाल दूँगी पानी के। पानी डालने के बाद इसको मैं कवर करके रख दूँगी जब तक ये बिल्कुल ड्राई ना हो जाए, तब तक ये अच्छी तरह चिकन कुक हो जाए। अब जब तक चिकन कुक हो रहा है तो ये देखिए हमने ब्रेड का स्लाइस ले लिया है इस तरह से। अब एक आपने ये ले लें इस तरह से गोल शेप में हमें चाहिए। तो ये डिब्बे का कवर है आपके पास, अगर कुछ ऐसा है जिससे हम इसको गोल राउंड शेप दे सकते हैं तो आप इस तरह से इसके सब के ब्रेड के स्लाइस को आपने शेप दे देनी है गोल। ये देखें इस तरह से। अब ये हम साइड्स इसकी अलहदा कर लेंगे इस तरह और वो हम एक साइड पर रख देंगे। ये हमारे क्रम्स बनाने के काम आ जाएगी इसकी साइड्स। एक और को हम इसी तरह शेप देंगे, राउंड शेप दे देंगे इस तरह से, इसको कट कर लेंगे यूँ। ये देखिए अब ये इसके ऊपर हम रखेंगे ये दो स्लाइस इकट्ठे, ये इस तरह से। अब इसको हम बेल देंगे, ठीक है। अच्छा सा आपने इसको बेल देना है कि साइड्स इसकी अच्छी तरह से जुड़ जाएं, बिल्कुल फ्लैट कर देना इनको, दोनों पीस आपस में फ्लैट हो जाए। इसी तरह से हम सारी ब्रेड को शेप दे देंगे, ठीक है। अब ये देखें हमारा चिकन बिल्कुल कुक हो गया है। इसको मैंने बीच बीच में देखती रही थी, बिल्कुल ड्राई कर लेना है। अगर पानी हो तो आपने इसको बिल्कुल ऐसे ड्राई कर लेना है। अब एक प्लेट में मैं इसको निकाल लूँगी। इसी पैन में एक टेबलस्पून ऑयल डालूँगी। ये एक बड़े साइज़ की गाजर है जिसको मैंने कद्दूकश किया है वो डाल दिया है। इसमें एक टीस्पून विनीगर, टू टीस्पून इसमें मैं डालूँगी सोया सॉस और टू टीस्पून ही इसमें मैं डाल दूँगी चिली सॉस, ठीक है। नमक और कोई भी हमने स्पाइस इसलिए नहीं डाला क्योंकि ऑलरेडी इन सॉस वगैरह में होता है और इसलिए फिर ये तेज़ हो जाएंगे। और गाजर इसलिए मैंने पहले डाल दिया, ये हार्ड होती है, हमने ज़रा क्रिस्पी रखना है। सारी वेजिटेबल्स को चंद सेकंड्स पकाएंगे। गाजर तकरीबन मैंने एक मिनट पकाई है। बंद गोभी भी ये देखें इस तरह से काट के मैंने एक कप डाल दी है और साथ ही मैं इसके डाल दूँगी शिमला मिर्च, वो भी एक बड़े साइज़ की जूलियन कट करके मैंने डाल दी है, ठीक है।
वेजिटेबल्स को हमने बिल्कुल भी कुक ज़्यादा नहीं करना, ये बिल्कुल क्रिस्पी होनी चाहिए, ये नहीं कि बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए, सॉफ्ट नहीं होने देनी। अब जो हमने चिकन बनाया था वो पकाया था, इसको हमने श्रेड करके वो भी डाल देना है इसमें। बस अच्छी तरह से इसको मिक्स करने के बाद इसको आप ठंडा होने के लिए रख दें, इसको उतार दें, आप फ्लेम बिल्कुल बंद कर दें, ठीक है। अब हमने वो जो आ, बनाए थे स्लाइस, बिल्कुल ये देखें मैंने इनको बेल भी लिया है डबल। इस तरह से साइड्स आपने अच्छी तरह से प्रेस कर लेनी है ताकि कहीं से भी ये खुले ना। फिर ये मैंने दो अंडे लिए हैं, इनको मैंने अच्छी तरह से बीट कर लिया है। तो ये देखें अच्छी तरह से आपने चेक कर लेना, एक दफ़ा प्रेस कर लेनी है साइड्स। अंडों में इसको अच्छी तरह से डिप कर लेना है इस तरह से। और वो जो साइड्स थी उसके मैंने क्रम्स बना लिए हैं चॉपर में डाल के। इस तरह आप फ्रेश चॉपर में डाल के क्रम्स यूँ तैयार कर सकती हैं, नहीं तो आप बने बनाए भी ले सकते हैं। इस तरह से आपने इसकी दोनों साइड्स पर अच्छी तरह से क्रम्स लगा लेने हैं। क्रम्स लगाने के बाद ये देखिए मैंने ऑयल को पहले ही गर्म किया हुआ है, ज़्यादा आपने इसको गर्म नहीं करना, नॉर्मल सी फ्लेम पर इसको इतना गर्म करना है कि आप इसको जब डालें तो ये बबल्स इस तरह से बनना स्टार्ट हो जाए। क्योंकि इसको हमने ज़्यादा डार्क कलर नहीं देना, लाइट गोल्डन कलर देना है प्यारा सा। तो ऑयल आपका जितना ज़्यादा गर्म होगा तो ये डालते ही जल जाएंगे। तो आपने इसको फ्लेम को लाइट रखना है, बिल्कुल नॉर्मल सा, और ऑयल भी आपका इतना गर्म हो कि आप डालें तो ये जले नहीं। इसी तरह से आप इसमें डाल लें, दो या तीन आप इसमें बना के डाल लें, ज़्यादा नहीं डालें। ये देखिए चंद सेकंड्स के बाद ही मैं इसको चेंज कर रही हूँ, कितना प्यारा सा इसमें कलर आ रहा है। ये बहुत जल्दी से रेडी हो जाएंगे। आपने बहुत एहतियात से पूरी तवज्जो से जब फ्राई करने लगें तो इधर ध्यान से आपने इसको निकालेंगे। देखिए इतना प्यारा कलर आ गया और मैंने इस तरह से निकाले हैं, ये थोड़े से ना फूल भी जाते हैं, ठीक है। ये देख लें सारे क्रिस्पी से रेडी हैं। इन सारों को मैंने फ्राई कर लिया। अब ये जो मैंने चिकन और वेजिटेबल का वो तैयार किया था वो ठंडा हो गया। अब इसमें मैं डालूँगी एक कप मायोनीज़ का, एक या थोड़ा सा कम कप, ठीक है। तीन से चार टेबल स्पून इसमें केचप के डालेंगे। केचप डाल सकते हैं या चिली गार्लिक केचप जो आपको पसंद है वो आप डाल सकते हैं। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें और ज़्यादा आपने नहीं डालना। ये देखिए अच्छी तरह से मैं मिक्स करूँगी तो बिल्कुल वेजिटेबल्स के साथ बस ये लग गया, इतना ज़्यादा नहीं है, ठीक है। अब ये देखें ये जो मैंने रेडी किए थे पॉकेट्स बनाने के लिए ब्रेड को, ये हम इसको हाफ़ कर देंगे। अब ये पॉकेट तैयार हो जाएगी। ये देखें हाफ़ कर दिया तो ये देखें पॉकेट तैयार हो गया, डोरेमोन की पॉकेट। इसको डोरेमोन pocket chicken भी कह सकते हैं आप, ठीक है। तो ये इसमें आप डाल लें। इस टाइम मेरे पास सैलड लीफ नहीं था, नहीं तो आप इसके एक साइड पर सैलड लीफ रखें और ये फिर इसमें डाल लें वेजिटेबल और चिकन का मटीरियल, तो बहुत ही प्यारे लगते हैं। तो ये देखें इस तरह से आपने इसको सारों को फिल कर लेना है।
इतने कलरफुल लग रहे हैं। इसी तरह से आपने सबको हाफ कर लेना है सेंटर में से। और ये देखें इजीली, और बिल्कुल साइड्स देखें जुड़ी हुई हैं, कहीं से भी ये खुल नहीं रहे, ठीक है। सारों को आपने इसी तरह से फिल कर लेना है। तो ये देखें कितनी प्यारी और कलरफुल सी Pockets हमारी रेडी हैं। तो ये आप किसी भी बर्थडे पार्टी पे बच्चों की या वैसे भी किसी भी इवेंट पर आप बना सकते हैं। बहुत प्यारे लगते हैं, बच्चों और बड़ों को सबको बहुत पसंद आएंगे। जितने ये प्यारे लग रहे हैं इतने ही खाने में भी मज़े के लगेंगे। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर कमेंट में बताएं कैसे लगे आपको ये pocket chicken ki recipe, और वीडियो अच्छी लगे तो आगे ज़रूर शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।